डोपलर एफेक्ट की दो खेसिस तो हम कर चुके हैं जिस सिचुएशन में हम लोगों ने जो है सोर्स को कॉंस्टेंट माना था कि सोर्स को हम लोगों ने स्टेशनरी रखा था और अब्जरवर को हम लोगों ने मूफ कर आया था लेकिन आज के सिचुएशन में हम इतका सेकंड केस डिसकस करेंगे जिसमें हम लोग ये कहते हैं कि हमारा सेकंड केस है इस केस में हम लोग क्या करेंगे कि हम अपने सोर्स को सोर्स रुह है वो स्टेशनरी नहीं होगा सोर्स रुह है वो मूफ करेगा और हमारा चो अब्जरव है वो हम कह देते हैं कि observer हमारा स्टेशनर है observer को एक जगा fix कर देते हैं और अपने source को move कराना शुरू कर देते हैं ऐसे जैसे कि आप एक जगा fix हो जाएं और एक कार या कोई ऐसी चीज़ जो sound image करें या वो आपकी तरफ या आपसे दूर जाना शुरू कर दें तो उस situation में आपकी जो frequency है और जो frequency और जो speed है या wavelength है उसमें क्या change आएगा और हमने शुरू में ये बात भी की थी कि जब हमारा source move करते हैं तो उस situation में हमारा जो lambda है वो change होता है और हमारी जो speed है जो sound की speed है वो same रहती है यानि कि मुझे assumption भी यहाँ पर ही कर लेनी चाहिए कि जब हमारा source move करेगा तो हमारे जो lambda है वो change करेगा lambda variable होगा और जो speed of sound है यहाँ पर लिख लेना चाहिए speed of sound है वो constant रह जाती है speed of sound constant रह जाती है तो lambda की change होने से भी हमारी frequency change होती है क्योंकि हम एक parameter को अगर constant रखते हैं और अगर एक equation में तीन parameters हैं जैसे के V is equal to F lambda है अगर मैं lambda को constant रखा था पहले situation में जैसे के हमने Doppler's effect के पहले दो cases discover किये हैं बलके बयान किये हैं जिस situation में हम लोग ने source को fix किया था तो इस situation में हमने कहा था कि हम लेंड़ा को constant मान लेते हैं तो हमारे ये दो parameters जो हैं वो तबदीर होना शुरू होगे हमारे जो frequency है वो और हमारी speed लेकिन आज के case में हम कहा रहे हैं चुकि हमारा source मूब कर रहा है तो हमारी lambda चेंज होगी और हमारी जो speed है उसे हमने constant मान लिया है तो इसका मतलब है किसी एकादी चीज़ को हमें constant मानना पड़ता है ताके दो parameters के दम्या relationship निकाल सकें कि एक चीज़ के change होने से दूसी चीज़ पे कितना effect पड़ता है अब इस situation में हम लोगों ने ये कहा है कि हमारा source मूफ करेगा जबके हमारा observer स्टेशनरी रहेगा तो हमारी जो lambda है उसमें तबदीली आएगी तो इस situation में क्या होता है कि अगर हम इस चीज़ को देखें कि ये हमारा observer है और ये हमारा source है अगर ये दोनों ही stationary होते हैं तो जितनी wavelength की waves ये image करता उतनी wavelength की waves ये detect कर लेता अगर ये stationary था तो इसके पास भी wavelength ऐसी ही जानी थी यानिकि wavelength में कोई फरक नहीं आना था लेकिन अब हम लोगों ने case थोड़ से reverse कर दिया case इस तरह से reverse कर दिया कि अब हमने कहा कि हमारा observer जो है ये अपनी जगा stationary है और जो हमारा source है वो move कर रहा है अगर source move करेगा source के move करने के दो तरीके हैं या तो source हमारा observer की तरफ move करे या observer से दूर move करे पहली situation हम ये ले लेते हैं कि हमारा जो source है वो हमारे observer की तरफ move कर रहा है तो इस situation में हमारे पस क्या होता है कि ये हमारा observer जो हम लोगों ने fix कर दिया है और ये हमारा source है लेते है कि जब ये दोनों ही stationary थे तो इनके दर्मिया कुछ difference जो distance था इनके दर्मिया वो तकरीबन 50 मीटर था लेकिन अब चुके हम लोगों ने अपना observer fix कर दिया है और हमारा जो stationary source है वो moment शोकर है तो वो चुके इसकी तरफ जा रहा है तो अब जो distance है उसमें decrease होगा तो distance में decrease होने से हम लोग कह देते हैं तकरीबन के अब इनके दर्मिया जो फासला है वो 55 मीटर कर रहे गया अब बात आ जाती है इनकी sound waves की अब sound waves में जो waves है उसमें क्या फरक पड़ता है अगर source जो है वो observer की तरफ move करे तो जब हमारा source observer की तरफ move करता है तो यह हमारा source जब हमारे observer की तरफ movement शुरू करता है तो हमारी जो lambda है इसमें decrease आना शुरू हो जाता है यानि के wavelength में कमी होना शुरू हो जाती है और जब wavelength में इस तरह से ना wavelength में चुके हमारा source है वो observer की तरफ movement शुरू कर रहा है तो हमारा जो wavelength है इस source की जो emit कर रहा है और जो हमारा observer detect कर रहा है इसमें तो इस तरीके से जो हमारा lambda है उसमें decrease आना शुरू हो जाते हैं जिसे हम लोग lambda minus delta lambda जो changing lambda है इस तरह से लिख सकते हैं कि हमारी जो source ने अब जो sound wave emit की है या जो produce की है उसमें कमी होना शुरू हो जाती है उनकी wavelength में जब वो observer की तरफ moment शुरू करता है तो इस situation में हमारी जो speed है जो observer तक speed आ रही है इन sound wave की वो तो सेम रहती है लेकिन lambda change हो जाता है अब lambda change होने से हमारे पास जो नई frequency है उसके बारे में हमें मालूम करना है कि इस observer तक जो नई frequency पहुंचती है उसमें कितना फरकाता आया कि वो कम होती है या वो जादा होती है इसे मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले तो मालूम होना चाहिए कि V is equal to F lambda है यह हमारी situation यह है जब दोनों stationary condition में थे लेकिन हमने बोला है कि हमारी जो speed है अब वो तो constant है लेकिन हमारा lambda चेंज हो रहा है यानि कि अगर पहले situation में lambda यह था तो बाद वाली situation में हमारा जो नया lambda है जिसे मैं lambda dash कहलूँ वो lambda dash है कि lambda पहले lambda में से change जिन lambda जितना भी lambda में change हुआ है अब उसको minus कर दिया जाए पहला lambda जो है उसे मैं v is equals to f lambda की expression से निकाल सकती हूँ जो कि v divided by v divided by f है इस तरह से और minus data lambda को मैं इस तरह से लिख सकती हूँ कि इसमें v रही बलके u लिखना चाहिए और u जो है हमारे source की speed यहां पर source की speed आनी चाहिए u और divided by हमारी जो source की frequency है तो इस situation में जो निया lambda हमारे पास निकलता है वो इस तरह थी है कि अगर हम इसका lcm ले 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 ते यह v minus us जो हमारे पास f lambda आ जाएगा यह हमारे पास पहली situation यह थी जब दूसरी situation यह आ जाती है कि हमारा पहले तो stationary थे दोनो लेकिन अब हमने कहा है कि हमारा जो source है वो हमारे observer की तरफ moment शोक कर रहा है तो अब हमारी जो frequency है जो हमारे lambda है delta lambda जो change in lambda आता है वो decrease करना शुरू हो जाता है तो f dash into lambda dash और यहां पर मुझे dash नहीं लगाना चाहिए था चुक्के हमारे speed तो constant है speed ने तो तब्लील नहीं होना तो अगर मैं इसकी जगा यह values पुट करूँ v is equals to f dash और lambda dash जो है वो v minus us divided by f है यह इसका expression है जो हम लोग ने इस equation a dash में पुट कर दिया तो इस situation में मुझे जब f dash find out करना है तो मैं इसे असानी से यह लिख सकती हूँ कि v divided by v minus us into f तो यहां पर फिर पहले वाली बात ही आज़ती है कि जब हमारा numerator हमारे denominator से भड़ा हो तो हमारा answer हमेशा greater than 1 आता है जैसे कि अगर आप फर्स कर लिजे कि आपकी जो velocity है जो speed है पहली speed जो थी तकरीबन 2 meter कर लिजे और बाद वाली speed में जो source की speed में increase हुआ है जया source की speed में जो उसकी speed तकरीबन 1 आता हमारे युएश जितना भी वह हो तकरीबन 1 है वो जितना भी आया होगा तो V में से तो माइनस ही होगा ना V में से तो सब्ट्रक्ट होगा तो इसका मतलब है कि हमारा नियूमिरेटर हमेशा भढ़ाएगा और डिनोमिरेटर हमेशा छोटा आएगा और जब ऐसी सिट्वेशन हो तो V divided by V minus US हो जैसे कि आप इस तरह से कह लिजिए कि अगर 7 divided by 5 हो तो इसका अंसर हमेशा greater than 1 होगा similarly यहां पर भी यह है कि V हमारा भढ़ा है V और V में से जो भी सब्ट्रक्ट होगा US का जो भी हमारे सोर्स के स्पीड हुई होगी वो हमारी पहली वाली स्पीड में से minus ही होगी और उपर वो ही वाली स्पीड जो है वो भड़ी है नीचे उसी स्पीड में से कुछ ना कुछ minus हो रहा है जैसे कि आप यह समझ लीजिए कि अगर यह V हमारी 7 है इसको 7 कर लिजिए कि 7 है और 7 में से इसमें कुछ भी इंक्रीज हुआ है 2 है 5 है ये US जो है वो तक्रीबर फर्स कर लीजिए 5 है तो 7 डिवाइड बाइ 2 हमेशा greater than 1 है तो इसका मतलब है ये पूरी सिचुएशन जब भी हमारा numerator भड़ा हो और denominator छोटा हो तो ये आंसर हमेशा greater than 1 होता है और अगर ये जिस greater than 1 है तो मुझे कहना चाहिए कि मेरी जो frequency है वो भी greater than F होगी यानि किसे मुझे ये कहना चाहिए कि हमारी जो बाद वाली frequency होगी जब हमारा source जो हमारे observer की तरफ जा रहा है तो जो frequency में increase है वो भी greater than उसकी जो initial frequency से उससे ज्यादा ही होगा तो इसका मतलब हुआ कि जब भी हमारा stationary source हमारे observer की तरफ move करेगा तो हमेशा frequency जो बाद वाली frequency आएगी वो initial frequency से हमेशा increase होगी जैसे कि आप इस animation से असानी से समझ सकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमारा source stationary है तो exact wavelength की sound waves है वो emit कर रहा है लेकिन जैसे ही हमारा stationary source आगर हमारा observer यहाँ है उसकी तरफ movement शोग करता है तो इसकी wavelength में decrease होना शुरू हो जाता है और frequency में increase होना शुरू हो जाता है जैसे कि इस situation में जब हमारा stationary source है उसकी तरफ जाए या उससे away जाए हमारे observer से तो हमेशा इसकी wavelength में decrease हो रहा है जैसे कि इस तरफ देखा जाए कि अगर हमारा observer इस तरफ है इस point पे राइट पॉइंट के राइट तरफ तो आप देखेंगे कि इसकी wavelength में decrease हो रहा है अब आप कोर किजिए कि अगर red point के राइट तरफ आपका कोई observer पड़ा है तो आपकी wavelength में decrease आ रहा है इसका मतलब है कि आपकी जो नई frequency बनेगी उसमें definitely increase होगा लेकिन अगर अगर मैं ये situation रख लूँ कि मैं कहूं कि मेरा observer जो है वो तो अपनी जगा पे stationery है लेकिन मेरा जो source है जो sound image कर रहा है बजाए इसके कि वो हमारे observer की तरफ जाए अब वो हमारे observer से away जा रहा है यानि कि ये हमारा second case है कि मेरा जो source है वो हमारे stationary observer से इस तरफ जा रहा है वो उससे right shot पर movement शुरू कर दी है उसने तो इस situation में क्या होता है कि अगर दोनों stationary थे तब तो हमने कहा कि इनके दरम्यान distance 50 meter है लेकिन अब चुकर ये उससे away move कर रहा है हमारे जो observer से जो हमारा stationary observer है उससे हमारा source away move कर रहा है तो इसका मतलब है कि away move करने से इनके दरम्यान जो distance है वो increase कर जाएगा और मालनी जी है कि जब ये दूर जाता है तो हमारा जो distance है वो increase करके 60 हो जाता है और एक और चीज की जब हमारा अब्सरवर जो हमारा सोर्स है वो हमारे अब्सर्वर से दूर जाना शुरू कर दे, वे जाना शुरू कर दे तो हमारे पता सांड वैस य miss अमिट करता है, उस में इंक्रीज आना शुरू होगा जाता है इस तरह से उसमें जो डेल्टा लेम्डा है हमारा लेम्डा डेश आता है न्यू लेम्डा वो ऐसा आता है कि लेम्डा प्लस डेल्टा लेम्डा कि लेम्डा में अब इस सिचुशन में इजाफा होना शुरू हो जाता है इसका मतलब है लेम्डा में इजाफा हुआ है लेम्डा में अगर इजाफा हुआ है तो डेfINITELY हर हाल में इसकी फ्रिक्वेंसी में तो कुछ न कुछ डिकैस जरूर होता है क्यξे हमने माना है कि बह़ गया है इसके बह sighs जह त्रमों है जो के fix है इसी तरह से लिख देते है fix है और अप इनके दर्मिया जो फासला है वो increase हो गया चुकि हमारा stationary source जो है वो इससे दूर जाना शुरू कर रहा है जैसे के अगर एक कार है कार जो है वो sound image कर रही है और आप एक जगा फिक्स हो गए हैं आप एक जगा पर ही खड़े हो के देख रही है कि किस तरह से sound image कर रही है आया कि आपका वाज दे सुनाई दे आवाज में तो फरक नहीं आएगा चुकि जब हमारा stationary source जो हमारा source है वो move क stationary हो तो हम लोगों ने ये बास शुरू में ही कह दिये कि हमारी जो speed है वो constant होती है जबके हमारी wavelength में decrease आता है या increase आता है अगर तो वो stationary source अब हम लोगों ने कहा है कि वो दूर जा रहा है जैसे कि अगर कार की बात की जाए यहां पर अगर कोई कार होती इस तरहां से और वो में कोई फरक नहीं आ रहा लेकिन जो stationary source दूर जाना शुरू कर देता है और lambda में increase हो तो इसका मतलब में लैम्डा में increase हुआ है तो आपकी जो frequency है उसमें definitely decrease होता है decrease क्यों होता है चूंकि आपको मलूम है कि V is equal to F lambda है लैम्डा को अगर आप constant मान ले लैम्डा को हम constant किस situation में मानते हैं जब हमारा observer जो है वो move करता है और हमारा source stationary होता है तो हम कहते हैं कि lambda constant है इसका मतलब है कि V और F के दर्मिया जो relationship है वो directly है लेकिन अब इस situation में हमने ये कहा है कि हमारा V जो है वो constant है इसका मतलब है यहाँ पर कुछ ना कुछ constant है और हम लोगों को relationship किसमें find out करना ह F और lambda में इसका मतलब है कि हमें F मालूम करना है F अगर यहाँ रखों और lambda यहाँ ले जाओं तो 1 divided by lambda इसका मतलब है कि F और इसके दर्मियान हर हार में inversely relation होदा है क्योंकि हम जब is equal to को हटाते हैं तो F directly proportion to 1 by lambda है हम कह रहे हैं कि lambda में increase होता है जब stationary source observer से दूर जाता है It means कि lambda increase हो रहा है तो हमारी जो frequency है जो नहीं बने वाली frequency है उसमें हमेशे decrease ही आएगा अब इसे भी हम mathematically proof कर सकते हैं हमें मालूम है कि V is equals to F lambda यह हमारी situation A है जब यह दोनों ही stationary हों observer और हमारा source लेकिन अब हमने कहा कि हमारा observer stationary हो गया और source away move कर रहा है जब source away move कर रहा है तो वी जो है हमारी speed वो तो constant है तो frequency में कुछ ना कुछ increase होगा और lambda में कुछ ना कुछ increase होगा अगर lambda में increase है तो definitely frequency जो नहीं frequency आएगी उसमें हमेशे decrease ही होगा चुकि इन दोनों में आपस में inversely relationship होता है और हमारा जो एफ जो यह लेंड़ा डैश है इसे हम लोगों ने बताया है कि यह लेंड़ा प्लस डेल्टा लेंड़ा है और यहां पर f डैश is equal to v अगर मैं इसे v की form में लिखना चाहूं चूंकि उपर भी v है नीचे भी v तो जरा comparatively easy हो जाता है बताने में किस तर इसके source की speed है ना तो source की speed के लिए us लिखना पड़ा और इसके नीचे f इसका मतलब पर जब मैं इसका बोलूंगी lcm तो मेरे पास ऐसे situation आएगी कि v v plus us तो अगर मैं इस expression में put करती हूँ तो मेरे पास यह आता है कि v is equals to f dash यह f dash थी ना चूंकि हमारी नई frequency है जो हम लोग मालूम करने जा रहे हैं वो v plus us divided by f है अगर मुझे यह नई frequency मालूम करनी है वो तो इस तरह से आएगी हमारे पास v plus नहीं नहीं बलके इस तरह से होना च चाहिए ना v divided by v plus us into f अब देखा जाहिए तो अगर मैं मालूँ के मेरी यहां पर v जैसे के मैंने पिसली को एन में कहा था कि 7 माले जी के 7 meter per second है तो 7 meter per second square इसमें यह us आप भी 1 है 2 निकलती है जितनी भी आपकी वो आप उसमें add करें तो इसका मतलब है आपका denominator हमेशा आप 1 ही आता है यानि कि आपकी नीचे रकम भड़ी यह नीचे फर्स का लीजे कि अगर 10 है उपर 7 आ जाता है तो यह हमेशा less than 1 answer आएगा इसका मतलब ही यह हमेशा less than 1 है तो हमारी जो नई frequency बनेंगी वो भी हमेशा कम होगी जो हमारी पहली frequency होगी इसको आप इस तरह से भी दे स्टेशन से चल पड़े तो वो दूर जाना शुरू होगी तो आपको जो है वो frequency कम सुनाए देगी जो sound waves आप तक पहुंचेंगी उसकी जो frequency है वो कम होगी तो इस तरह से डोपलर एफेक्ट की जरीए आप मुखलिफ चीजों की frequency आप apparent frequency में जितना आप चेंज इन frequency मालूम कर सकते हैं चेंज इन wavelength मालूम कर सकते हैं कि जब आपका सोर्स और observer दोनों ही स्टेशनर ही हो तब क्या फरक पड़ता है इनकी wavelength और frequency में जब यह move करते हैं तब क्या फरक पड़ता है इनकी frequency में फरक पड़ता है या इनकी wavelength में या speed में तो यह मुखलिफ cases हैं Doppler's effect के और Doppler इसे हम लोग डेली लाइफ में बहुत ज्यादा सी इसकी application है बहुत ज्यादा applicable है यह हम मुखलिफ जगों पर इसी इस्तमाल करते हैं जैसे के function of radar है या sonar system है motion of beds में इस्तमाल करते हैं estimate of motion of stars कर लेते हैं sound of whistle of moving train मालूम कर सकते हैं detection of speed of vehicles and road हम यह भी असानी से मालूम कर सकते हैं तो यह Doppler effect की जो मुखलिफ application है यह हमें बहुत help करती है मुखलिफ चीजों की frequency वगरा find out करने के लिए तो यह Doppler effect के कुछ cases थे जिसे हम लोग ने describe किया है कि मुखलिफ cases जब हमारा source stationery हो जाए या हमारा observer stationery हो जाए तो हमारी frequency जो नई frequency है वो किस तरह से निकलती है तो Doppler effect की मदद से हम लोग असानी से बता सकते हैं तो होप सो आपको काफी हद तक Doppler effect के बारे में समझ आ चुका होगा